नमस्कार। आज हम जिस विषय पर बात करने के लिए यहाँ हैं, उस विषय का शीर्षक है हिंदी उपन्यास का उदय और आलोचना। हिंदी उपन्यास के संबंध में आलोचना से हिंदी उपन्यास के रिश्तों के बारे में बात करने से पहले जरा सी बात उपन्यास के बारे में। उपन्यास क्या होता है? संस्कृत में, हमारे भारतीय वांग्मय में उपन्यास शब्द का चलन पुराना है। यह शब्द नया नहीं है, लेकिन इस शब्द का जो अर्थ संस्कृत साहित्य में मिलता है, वह अर्थ कुछ इस तरह से है: वाक्य उपक्रम, विचार, वक्तव्य, प्रस्ताव, भूमिका, निकट रखना इत्यादि। डॉक्टर बच्चन सिंह, जिन्होंने हिंदी उपन्यासों पर अनेक किताबें लिखी है, जिन्होंने हिंदी साहित्य के इतिहास के क्षेत्र में भी खूब सारा काम किया है, उन्होंने लिखा है, उपन्यास शब्द को अंग्रेजी नॉवेल के अर्थ में प्रयोग करने वाले पहले व्यक्ति बालकृष्ण भट्ट हैं। बालकृष्ण भट्ट भारतेंदु युग के सुपरिचित लेखक हैं, जिनको हम उनके निबंधों और उनकी पत्रकारिता के कारण भी जानते हैं। प्रेमचंद ने उपन्यास को परिभाषित करते हुए लिखा है, मैं उपन्यास को मानव चरित्र का चित्र मात्र समझता हूँ। मानव चरित्र पर प्रकाश डालना और उसके रहस्यों को खोलना ही उपन्यास का मूल लक्ष्य है। जैसा कि हम जानते हैं, उपन्यास को आधुनिक जीवन का महाकाव्य कहा गया है। ऐसा माना जाता है कि महाकाव्य जो मध्यकालीन काव्य रचना थी और जो मध्यकालीन दौर में भारत और पूरी दुनिया में जिस विधा में अनेक महत्वपूर्ण रचनाएँ हमको मिलती हैं, उस महाकाव्य को सामंती युग की विधा माना जाता था, माना जाता है। वहीं आधुनिकता के आगमन और पूंजीवाद के उदय ने अंग्रेजी साहित्य में उपन्यास जैसी विधा का, विधा को जन्म दिया। इसे मध्य वर्ग के उदय के साथ भी जोड़ा गया है और इसे मध्य वर्ग का महाकाव्य भी कहा गया है। लेकिन भारत के परिप्रेक्ष्य में, भारतीय परिप्रेक्ष्य में ये बातें पूरी तरह से सही नहीं कही, नहीं मानी जा सकती।
हिंदी के सुप्रसिद्ध आलोचक और विद्वान डॉक्टर नामवर सिंह ने अपनी पुस्तक प्रेमचंद और भारतीय समाज में लिखा है, ठेठ भारतीय उपन्यास मध्य वर्ग के महाकाव्य के रूप में नहीं, बल्कि ग्रामीण समाज के आख्यान यानी नैरेटिव के रूप में उदित और विकसित हुआ। नामवर जी ने यह भी लिखा है कि भारत में उपन्यास का उदय मध्य वर्ग की महागाथा के रूप में नहीं, बल्कि जीवन की महागाथा के रूप में हुआ। और नामवर जी की इस बात को ध्यान में रखकर हम हिंदी उपन्यासों के इतिहास पर दृष्टि डालें तो हम पाते हैं कि गोदान, मैला आंचल, राग दरबारी, शेखर एक जीवनी जैसे उपन्यास केवल मध्य वर्ग या केवल किसान जीवन के महाकाव्य नहीं है, बल्कि वह समूचे जीवन की महागाथा के रूप में हमारे सामने आते हैं। हिंदी का पहला मौलिक उपन्यास लाला श्रीनिवास दास द्वारा लिखित परीक्षा गुरु को माना जाता है, जिसका प्रकाशन अठारह में हुआ था। और इसी उपन्यास के साथ साथ इसके आसपास जो और लोग सक्रिय थे, जो उस दौर में उपन्यास लिख रहे थे, ऐसे हिंदी के प्रारंभिक उपन्यासकारों में लाला श्रीनिवास दास तो हैं ही, इनके साथ साथ किशोरीलाल गोस्वामी, बालकृष्ण भट्ट, ठाकुर जगमोहन सिंह, राधा कृष्ण दास, लज्जाराम शर्मा, देवकी नंदन खत्री और गोपाल राम गहमरी प्रमुख हैं। लेकिन विचार करने की बात यह है कि हिंदी आलोचना और वह भी हिंदी गद्य आलोचना या सीधे सीधे कहें कि उपन्यास आलोचना का सूत्रपात कब हुआ, तो उसके लिए थोड़ा सा हमें संदर्भों में जाना होगा। और संदर्भ हमें बताते हैं कि हिंदी आलोचना का सूत्रपात देव और बिहारी, बिहारी और देव जैसे विवादों, सवालों के साथ होता है। नवरत्न एक परंपरा थी कि हिंदी के नवरत्न कौन हो सकते हैं। उस दौर के विद्वान, उस दौर के ऐसे लोग जिनका आलोचना से, आलोचना में गहरा वास्ता था या जिनकी गहरी दिलचस्पी थी आलोचना में, वे लोग नवरत्नों की सूची बनाया करते थे। तो नवरत्नों की सूची भी बनाया करते थे और तुलनात्मक पद्धति के आधार पर अपने प्रिय लेखकों का मूल्यांकन किया करते थे। उसी तुलनात्मक पद्धति जिसका अभी अभी जिक्र किया था, देव या बिहारी, बिहारी या देव, कौन बड़े हैं। तो इस तुलनात्मक पद्धति और नवरत्न बनाने या नवरत्न चुनने के साथ हिंदी आलोचना की शुरुआत होती है। लेकिन बहुत जल्दी महावीर प्रसाद द्विवेदी, श्याम सुंदर दास और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जैसे विद्वान लोग हिंदी आलोचना के क्षेत्र में आते हैं और हम देखते हैं कि इन लोगों के आगमन के साथ साथ हिंदी आलोचना को एक गति मिलती है, एक व्यवस्थित रूप और आकार भी मिलता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित हिंदी साहित्य का इतिहास में हिंदी गद्य साहित्य के अंतर्गत उपन्यासों की चर्चा की गई है, जिसे इसी चर्चा को हम उपन्यास आलोचना का प्रारंभिक प्रयास मान सकते हैं। लेकिन हमें भूलना नहीं होगा कि 1935-36 में जब हिंदी साहित्य का इतिहास आया, तब तक प्रेमचंद जैसे बड़े उपन्यासकार की अधिकांश रचनाएँ प्रकाशित हो चुकी थी। लेकिन प्रेमचंद जैसे बड़े उपन्यासकार की कृतियों पर भी खंडन मंडन की शैली में ही आलोचनाएँ हुई थी, शुरुआत इसी तरह हुई थी। और इन आलोचना इन आलोचनाओं में आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी, शिवदान सिंह चौहान और डॉक्टर रामविलास शर्मा जैसे विद्वानों ने भाग लिया था। यही याद आते हैं प्रेमचंद के कटु आलोचक अवध उपाध्याय, जो अंग्रेजी पढ़े लिखे थे और प्रेमचंद के प्रत्येक उपन्यास को किसी अंग्रेजी उपन्यास की नकल या उससे प्रभावित बताने का वे भरसक प्रयत्न करते थे। अब इन तमाम बातों को याद करना ऐसा ही है जैसा हम ये कहें कि खंडन मंडन और आलोचना, कटु आलोचना के साथ हिंदी में उपन्यास की आलोचना की शुरुआत होती है। प्रेमचंद के बाद बहुत जल्दी परिदृश्य पर यशपाल, रांगेय राघव और राहुल सांकृत्यायन जैसे प्रगतिशील उपन्यासकार आते हैं। लेकिन इन प्रगतिशील उपन्यासकारों की कृतियों पर उस दौर में अनेक विवाद हुए थे और इन विवादों में उस दौर के अनेक समीक्षकों, आलोचकों ने भाग लिया था। भूलना नहीं चाहिए कि इन विवादों ने भी हिंदी में उपन्यास आलोचना को गति प्रदान करने में अपनी भूमिका का निर्वहन किया। डॉक्टर रामविलास शर्मा ने उस दौर में एक किताब लिखी थी जिसका शीर्षक था प्रेमचंद, लेकिन वे अपनी इस किताब से संतुष्ट नहीं हुए और बाद में हुए विवादों और प्रेमचंद के मूल्यांकन की नई जरूरत को ध्यान में रखते हुए उन्होंने उन्नीस सौ बावन में एक किताब प्रस्तुत की। एक किताब उनकी आई जिसका शीर्षक था प्रेमचंद और उनका युग। इस किताब में उन्होंने प्रेमचंद के उपन्यासों के महत्व पर स्वतंत्र विश्लेषण और विवेचन प्रधान लेख लिखे, जो उपन्यास आलोचना के प्रारंभिक महत्वपूर्ण प्रयास हैं। प्रेमचंद के बाद और प्रेमचंद के आसपास ही हम जानते हैं कि और भी अनेक उपन्यासकार हिंदी के उस परिदृश्य में मौजूद थे, जिनमें दो उपन्यासकारों के नाम हम आदर के साथ याद करते हैं, जयशंकर प्रसाद और जैनेन्द्र कुमार। स्वतंत्रता से थोड़ा पहले अज्ञेय और राहुल सांकृत्यायन और जैसा कि अभी-अभी हमने जिक्र किया यशपाल और रांगेय राघव का भी लेखन सामने आ चुका था। स्वतंत्रता के बाद अनेक महत्वपूर्ण उपन्यासों का लेखन हुआ, लेकिन इस दौर में स्वतंत्रता के फौरन बाद जो हमारे परिदृश्य पर बड़े साहित्यिक आंदोलन थे, उन साहित्यिक आंदोलनों को देखना भी यहाँ आवश्यक है।
ये जो दो बड़े साहित्यिक आंदोलन थे, ये थे नई कविता और नई कहानी के आंदोलन। और नई कहानी का आंदोलन यद्यपि कहानी का आंदोलन था, लेकिन इस आंदोलन को समझे बिना हम उपन्यास को भी ठीक तरह से नहीं जान सकते। हम ये जानते हैं कि नई कहानी का जो आंदोलन है, उसका गहरा संबंध आंचलिकता से है, नए बन रहे पारिवारिक संबंधों से है, भ्रष्टाचार से है, व्यंग विडंबना से है और जैसा कि हम जानते हैं कि बड़े पैमाने पर आज़ादी के बाद बांधों का निर्माण हुआ, स्कूल कॉलेजों का निर्माण हुआ, नौकरियाँ मिली लोगों को और लोगों का विस्थापन भी हुआ। ये विस्थापन केवल नकारात्मक नहीं, सकारात्मक अर्थ में भी है। नौकरियाँ मिलने की वजह से लोग गाँवों से निकल निकल कर शहरों में आए, शहरों में रहने लगे, शहरों का भी निर्माण हुआ। इन तमाम चीजों ने साहित्य पर गहरा असर डाला। आंचलिकता का तो उदय इसी इन्हीं कारणों में देखा जाता है। ये तमाम बातें सिर्फ नई कहानी की संवेदना का निर्माण नहीं करती, बल्कि उपन्यासों पर भी इन बातों का प्रभाव देखा जा सकता है। और उस दौर में और उस दौर के थोड़ा बाद, यानी कि हम देखें 1950 से 1970 के बीच, तो जो बड़े उपन्यास हमें देखने को मिलते हैं, महान उपन्यास जिन्हें हम कह सकते हैं, ऐसे उपन्यासों में यशपाल का झूठा सच, फणीश्वरनाथ रेणु का मैला आंचल, श्रीलाल शुक्ल का राग दरबारी, अमृतलाल नागर का बूंद और समुद्र, रांगेय राघव का कब तक पुकारूं, भगवती चरण वर्मा का टेढ़े मेढ़े रास्ते, राजेंद्र यादव का सारा आकाश और राही मासूम रजा का आधा गाँव हमें सबसे पहले याद आते हैं। इन उपन्यासों के आगमन के साथ साथ और नई कहानी आंदोलन के गति पकड़ने के साथ साथ और उसके बाद कहानी के पूरे परिदृश्य में जो हलचलें हुई, उन तमाम चीजों ने गद्य की आलोचना को प्रभावित किया और गद्य की आलोचना में लोगों की, पाठकों की, लेखकों की दिलचस्पी बढ़ी। यही वजह है कि इस दौर में हमें नलिन विलोचन शर्मा, शिवनारायण श्रीवास्तव, त्रिभुवन सिंह, देवराज उपाध्याय, इंद्रनाथ मदान, रामदरश मिश्र और नवल किशोर की आलोचना कृतियाँ मिलती हैं, जो इस दौर की हलचलों को, इस दौर के गद्य साहित्य को ठीक तरह से मूल्यांकित करने का काम या उन, उस उस दौर के गद्य साहित्य का, गद्य साहित्य को रेखांकित करने का काम करती है। नवल किशोर ने मानववाद और साहित्य तथा आधुनिक हिंदी उपन्यास और मानवीय अर्थव्यवस्था जैसी अपनी कृतियों से एक ईमानदार राह बनाने की कोशिश की। उन्होंने अपने उपन्यासों, अपने उपन्यास आलोचना की इन पुस्तकों में प्रेमचंद, अज्ञेय, भगवती चरण वर्मा जैसे बड़े उपन्यासकारों के उपन्यास कर्म का गहन विश्लेषण और मूल्यांकन करने का प्रयास किया था। अब विचार किया जाए कि हिंदी आलोचना पर पहली विशिष्ट कृति या पहली महत्वपूर्ण कृति हम किसे माने? 1966 में 1966 में नेमीचंद जैन की किताब आई थी अधूरे साक्षात्कार। इस किताब इस किताब का हिंदी उपन्यास आलोचना के क्षेत्र में बड़ा महत्व है। इस इस किताब में स्वतंत्रता के बाद के प्रमुख उपन्यासों का सर्वांगीण विवेचन किया गया था। नेमीचंद जैन ने अध्ययन के लिए जिन उपन्यासों का चुनाव किया था, उन उपन्यासों में कृष्ण बलदेव वैद का उसका बचपन, अज्ञेय का नदी के द्वीप, रेणु का मैला आंचल, नरेश मेहता का यह पथ बंधु था, अमृतलाल नागर का बूंद और समुद्र, यशपाल का झूठा सच, भगवती चरण वर्मा का भूले बिसरे चित्र, जैनेन्द्र का जयवर्धन और हजारी प्रसाद द्विवेदी का चारुचंद्र लेख प्रमुख उपन्यास थे। उन्होंने बाकी के अपने अध्यायों में भी अनेक छोटे बड़े उपन्यासों का अध्ययन किया था। किताब के लिए जिस संदर्भ को वे सोत्साह प्रकट करते हैं, वह यह था, उपन्यास आज के संवेदनशील व्यक्ति के लिए न केवल आत्माभिव्यक्ति का, बल्कि बहुत कुछ आत्मान्वेषण और आत्मोपलब्धि का भी साधन बनता है और इस प्रकार किसी भी कलात्मक सृष्टि के मौलिक धर्म के पालन में सहायक होता है। नेमी जी आगे लिखते हैं, पिछले 15-20 वर्ष के हिंदी उपन्यास में भी भाव चेतना, सौंदर्य बोध और बौद्धिक संघर्ष का जो वक्तव्य है, वह काव्य में उपलब्ध वक्तव्य की अपेक्षा तीव्रता और गहनता में चाहे कम हो, किंतु व्यापकता और वैचित्र्य में निश्चय ही अधिक है। इन उपन्यासों में जीवन खंड सत्यों के असंख्य सूक्ष्म तथा मार्मिक रूप, अभि अनुभूति की तीव्रता और विविधता के अनगिन, गिन, अनगिनत स्तरों में बिखरे पड़े हैं। नेमी जी ने कुछ प्रतिनिधि उपन्यासों का चुनाव कर उन पर विस्तार से चर्चा करना ज़रूरी समझा था और इस चर्चा में उनकी आलोचना दृष्टि को भी भली भांति देखा समझा जा सकता है। अज्ञेय के प्रसिद्ध उपन्यास नदी के द्वीप की प्रशंसा में वे कहते हैं, गद्य में लिखे हुए एक लंबे प्रेम काव्य जैसा आ, ये बात वो नदी के द्वीप के लिए कहते हैं। और लगभग इसी कसौटी पर आ, वे कृष्ण बलदेव वैद के उपन्यास उसका बचपन को भी खरा पाते हैं। उसका बचपन के संबंध में उनका कहना है कि इसकी प्रमुख विशेषता है ही यह कि उसकी रचना एक लंबी कविता जैसी है। इसके पहले भी वे नदी के द्वीप के संबंध में कह चुके हैं कि सूक्ष्म से सूक्ष्म भावनाओं और विचारों को प्रखरता के साथ अभिव्यक्त करने की दृष्टि ने, दृष्टि से नदी के द्वीप बहुत ही महत्वपूर्ण कृति है।
उस उ, आ, उससे निस, उससे निसंदेह हिंदी गद्य की नई क्षमताओं के क्षितिज खुलते हैं। आगे मैला आंचल की प्रशंसा में भी उन्हें जो प्रमुख कारक दिखाई देते हैं वे ये हैं: तरल भावावेशपूर्ण उत्कटता और आत्मीय और कवित्वपूर्ण दृष्टि। कविवर नरेश मेहता के उपन्यास यह पथ बंधु था में साधारण की प्रतिष्ठा से वे प्रभावित हैं और इस उपन्यास की बड़ी सहज करुणा और भाव सघनता को वे मूल्यवान मानते हैं। पचास वर्ष पूरे कर चुकी आलोचना की इस किताब का एक पाठ यह भी संभव है कि हिंदी साहित्य के इतिहास में छिटपुट गंभीर प्रयासों के बावजूद यह पहली आलोचना कृति है जो उपन्यासों की समीक्षा आलोचना के लिए कुछ औजारों का निर्माण करती है और एक ईमानदार राह पर चलने का संकल्प इस किताब को सच्चे अर्थों में मूल्यवान बनाता है। इस किताब के बाद जो कि 1966 में आई थी, उसके बाद लंबा वक्त बीत गया है। हम जानते हैं कि इस लंबे वक्त में नई कहानी के बाद जो अनेक कहानी आंदोलन हमें देखने को मिले, परिदृश्य पर आए, उनमें अनेक अराजक आंदोलन भी थे, अनेक गंभीर प्रयास भी इस क्षेत्र में हुए। और कहानी के साथ साथ अगर हम उपन्यास लेखन के बारे में विचार करें तो पिछली पीढ़ी के लोगों, लोग जिनमें खास तौर पर अमृतलाल नागर, नरेश मेहता, मोहन राकेश जैसे जो बड़े उपन्यासकार थे, उनका अवसान होता है या वे लिखना बंद कर देते हैं। तो इनके बाद 80 के दशक में कुछ ऐसे उपन्यास आते हैं जिन जिन उपन्यासों के साथ हम कह सकते हैं कि हिंदी उपन्यासों के क्षेत्र में एक नया उभार देखने को मिलता है। ऐसे उपन्यासों में मार्कंडेय का अग्निबीज, मनोहर श्याम जोशी का कसब, काशीनाथ सिंह का अपना मोर्चा, जगदीश चंद्र का धरती धन्ना अपना जैसे उपन्यास सबसे प्रमुख माने जा सकते हैं। इन उपन्यासों के साथ साथ लघु पत्रिकाओं की भी चर्चा आवश्यक है, जिन्होंने उपन्यासों से संबंधित अनेक अंक निकाले या सामान्य अंकों में भी इन उपन्यासों की या ऐसे उपन्यासों की बड़ी चर्चा की। पहल, वसुधा और सापेक्ष के विशेषांकों को इस प्रसंग में हम याद कर सकते हैं। नब्बे के बाद 1990 के बाद भूमंडलीकरण के साथ साथ भूमंडलीकरण की परिघटना हमारे देश में होती है, मुक्त बाजार व्यवस्था का आगमन होता है और इंटरनेट और मीडिया विस्फोट जैसी चीजें होती है। इन तमाम चीजों ने उपन्यास लेखन और समूचे साहित्य पर गहरा असर डाला। विचारधारा की घेरेबंदी भी टूटी और दलित और स्त्री लेखन जैसी आ, जैसे नए क्षेत्र भी साहित्य की दुनिया में आए। ऐसा नहीं है कि पहले ये सब नहीं थे, लेकिन पहले होना एक आ, उपस्थिति मात्र था तो अब ये साहित्य के बड़े और नए इलाकों के रूप में आए, जिनका दबदबा साहित्य की दुनिया में भारी था। इन गतिविधियों में राजेंद्र यादव द्वारा संपादित हंस का भारी योगदान है, बड़ा योगदान है। उन्होंने लगातार उपन्यासों की समीक्षाएँ की और उपन्यासों के संबंध में कुछ विशेषांक भी निकाले। नामवर सिंह के संपादन में निकल रही आलोचना के साथ साथ गोपाल राय की पत्रिका समीक्षा को भी यहाँ याद करना चाहिए, जिन्होंने समीक्षाओं, लेखों, आलोचनाओं के माध्यम से उपन्यास आलोचना को अपने ढंग से गति प्रदान की। इस दौर में बच्चन सिंह, शिव कुमार मिश्र, मधुरेश, परमानंद श्रीवास्तव, विजय बहादुर सिंह, गिरधर राठी, शंभुनाथ, अर्चना वर्मा जैसे आलोचक निरंतर सक्रिय रहे और अपने लेखों व समीक्षाओं से हिंदी उपन्यास आलोचना को उन्होंने गति दी। कुछ कृतियों का उल्लेख करना आवश्यक है जो उपन्यास आलोचना के क्षेत्र में मानक है या जिनको हम याद कर सकते हैं। इन कृतियों में सबसे पहले राजेंद्र यादव की किताबें 18 उपन्यास तथा उपन्यास स्वरूप और संवेदना को याद किया जाना चाहिए। राजेंद्र जी ने, राजेंद्र जी जो खुद एक समर्थ उपन्यासकार थे, समर्थ कहानीकार थे, समर्थ संपादक थे, लेकिन वे उपन्यास की समीक्षा और आलोचना में भी कैसा गंभीर हस्तक्षेप कर सकते थे, इसका प्रमाण उनकी ये किताबें हैं। चंद्रकांत बांदीवडेकर की किताब हिंदी उपन्यास स्थिति और गति लंबे समय तक हिंदी उपन्यासों, हिंदी उपन्यास आलोचना के क्षेत्र में महत्वपूर्ण बनी रही। निर्मला जैन की के द्वारा संपादित किताब हिंदी उपन्यास 1950 के बाद के प्रशंसक अभी भी मिलते हैं। जिस किताब में 1950 के बाद आने वाले अनेक महत्वपूर्ण उपन्यासों पर स्वतंत्र लेख दिए गए थे, मुझे याद आते हैं नित्यानंद तिवारी और अर्चना वर्मा के महत्वपूर्ण लेख जो इस किताब में संकलित हैं। राजेंद्र यादव की ही एक और किताब हमको याद आती है, लेकिन उसके साथ साथ हम भीष्म साहनी के द्वारा संपादित की गई एक महत्वपूर्ण किताब को याद कर सकते हैं, जिसका शीर्षक था आधुनिक हिंदी उपन्यास। एक इस संपादित किताब में भीष्म जी ने अनूठा काम यह किया था कि अनेक महत्वपूर्ण उपन्यासों पर उन्होंने न केवल समीक्षा आलेख दिए थे, बल्कि उन उपन्यासकारों, संबंधित उपन्यासकारों से भी आग्रह किया था कि वे इन उपन्यासों की रचना प्रक्रिया के बारे में लिखें। तो उस किताब में पहली बार हम पाठकों को पढ़ने को मिला यशपाल द्वारा लिखित झूठा सच की रचना प्रक्रिया पर आलेख, अज्ञेय द्वारा शेखर एक जीवनी या नदी के द्वीप की रचना प्रक्रिया पर आलेख, अनेक लोगों की रचना प्रक्रिया पर आलेख भी मिले और आलोचकों ने उस इन उपन्यासों पर स्वतंत्र लेख भी लिखे। बाद में, काफ़ी बाद में इस नई शताब्दी में नामवर सिंह, डॉक्टर नामवर सिंह ने भीष्म साहनी के इस काम को आगे बढ़ाया और राजकमल प्रकाशन ने आधुनिक हिंदी उपन्यास का भाग दो प्रकाशित किया, जिसमें भीष्म जी के द्वारा संपादित की गई किताब के बाद आने वाले महत्वपूर्ण उपन्यासों की चर्चा इस पुस्तक में मिलती है, जिसमें मृणाल पांडे से लगाकर मैत्रेयी पुष्पा और नई पीढ़ी के तमाम उपन्यासकारों के उपन्यास भी शामिल हैं। इन किताबों के बाद मधुरेश जी की अनेक किताबें हैं जो उपन्यास और कहानी आलोचना से संबंधित हैं, बल्कि हम कह सकते हैं कि मधुरेश वे लेखक हैं, वे आलोचक हैं जिन्होंने अपने आप को कथा समीक्षा के लिए समर्पित कर दिया। उनकी पुस्तक हिंदी उपन्यास का विकास खासतौर पर रेखांकित किए जाने योग्य है। इसके अलावा भी उन्होंने उपन्यासों पर अनेक पुस्तकें लिखी है। एक पुस्तक उनकी याद आती है, हिंदी उपन्यास सार्थक की पहचान। डॉक्टर गोपाल राय की पुस्तकें, हिंदी उपन्यास का इतिहास जो कि तीन खंडों में निकली, इसके साथ उपन्यास की संरचना जो कि हिंदी उपन्यास या ये कहा, कहा जाए कि हिंदी में उपन्यास की संरचना पर, उपन्यास के स्ट्रक्चर पर पहली महत्वपूर्ण किताब है, बल्कि पहली ही किताब है हिंदी उपन्यासों पर। किसी ने उस किताब के किसी ने शैलीगत विवेचन या उपन्यास के शिल्प पर इतनी बड़ी किताब नहीं लिखी। विजय मोहन सिंह की किताब कथा समय, वीरेंद्र यादव की किताब उपन्यास और वर्चस्व की सत्ता और नवल किशोर की अभी अभी आई किताब कथा आलोचना को भी इस संदर्भ में याद किया जा सकता है। हम आ, कुछ ऐसी किताबों और कुछ ऐसे प्रसंगों को भी यहाँ याद कर सकते हैं जहाँ रचना या रचनाकार विशेष के बहाने उपन्यासों पर बात हुई हो। प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद, रेणु, श्रीलाल शुक्ल, निर्मल वर्मा जैसे लेखकों पर अनेक स्वतंत्र और संपादित पुस्तकों का प्रकाशन हुआ है। रेणु जिनकी जन्म शताब्दी अभी अभी निकली है, उनकी जन्म शताब्दी के मौके पर अनेक पत्रिकाओं ने विशेषांक निकाले जिनमें रेणु के सभी उपन्यासों पर विस्तार से चर्चा हुई। नित्यानंद तिवारी, मैनेजर पांडे, परमानंद श्रीवास्तव, विजय बहादुर सिंह, शंभुनाथ जैसे आलोचकों की पुस्तकें और इनके लेख भी इस प्रसंग में उल्लेखनीय हैं। पत्र पत्रिकाओं के योगदान के संबंध में पहले बात हुई है, लेकिन याद आता है पक्षधर जैसी पत्रिका ने उपन्यास के शिल्प और उपन्यास के महत्व पर दो खंडों में बड़ा विशेषांक निकाला था, जो उपन्यास आलोचना और हिंदी में उपन्यास की स्थिति पर एक बड़ा दस्तावेज, एक बड़ा दस्तावेज बनकर आता है।
कुछ इतिहास ग्रंथों को भी यहाँ याद किया जाना चाहिए और इन इतिहास ग्रंथों में बच्चन सिंह की किताब आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास, विजय मोहन सिंह की किताब आधुनिक हिंदी साहित्य का विकास और विश्लेषण, विश्वनाथ त्रिपाठी की किताब हिंदी साहित्य का सरल इतिहास प्रमुख हैं। कुछ नए आलोचकों की चर्चा के साथ इस बातचीत को मैं समाप्त कर करूँगा। हिंदी उपन्यासों की आलोचना में और इन उपन्यासों पर गंभीरता से काम करने के लिए जिन लोगों को, जिन अध्यापकों को, जिन अकादमीशियनों को, जिन विद्वानों को हम याद करते हैं, जो हमारी पीढ़ी के हैं, जो नए दौर में सक्रिय हैं, उन लोगों में professor Rohini Agarwal, doctor Pranay Krishna, doctor Gopal Pradhan, doctor Vaibhav Singh, doctor Bajrang Bihari Tiwari और आशुतोष कुमार के नाम हैं। कह सकते हैं कि नई शताब्दी का लगभग एक चौथाई समय बीतने वाला है और इस कालखंड में भी अनेक नए नए महत्वपूर्ण उपन्यासों का प्रकाशन निरंतर हो रहा है। भूमंडलीकरण, सांप्रदायिकता और राजनीति इन उपन्यासों के विषय रहे हैं। इन उपन्यासों ने आलोचना को भी चुनौती दी है कि वह इन उपन्यासों को हिंदी उपन्यास साहित्य में सही जगह प्रदान करे, इनका सही जगह पर रेखांकन करे। जैसे जैसे हम और आगे बढ़ते जाएँगे, विश्वास करना चाहिए कि हमारे आलोचना कर्म में लगे हुए विद्वानों के साथ युवा अध्येताओं और शोधार्थियों के द्वारा किए जा रहे रिसर्च काम के रिसर्च कार्य या शोध कार्य से भी हिंदी उपन्यास आलोचना को नए नई गति मिलेगी, नई नई ऊंचाइयों को वह प्राप्त कर सकेगी। धन्यवाद।